अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to the channel again. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर मेरे इस चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बिल को हिट कर लें ताकि मैं जो भी आपको वीडियोस लाती हूँ आप तक वो पहले पहुँच जाए और मेरे वीडियोस को आप एंजॉय कर सकें। मैं यहाँ पे एक थंबनेल से आप देख ही सकते हो कि मैंने यहाँ पे chicken korma की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है। अगर आप रेगुलरली chicken korma बनाते हैं तो उसे हटकर आप कुछ बना सकते हैं। तो मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। मैंने यहाँ पे ले लिया है चार साइज़ बड़े टमाटर जो लाल होते हैं वो, वन बड़ा साइज़ का ऑनियन, कुछ जिंजर एंड गार्लिक पील कर लिया था, कुछ कोरिएंडर और कुछ कैश्यूज़ और कोकोनट ले लिया है मैंने यहाँ पर। अगर आपको कम्प्लीटली लाइक कैश्यूज़ पसंद नहीं है तो उसका फ्लेवर एनहांस करने के लिए आप उसकी जगह जो लाइक कद्दू के बीज होते हैं उसे यूज़ कर सकते हैं, या कम्प्लीटली आप कैश्यूज़ लाइक कोकोनट को आप रिप्लेस कर सकते हो कैश्यूज़ की जगह। मैंने यहाँ पर मिक्सर ग्राइंडर में ले लिया था पहले जो हमारा कोकोनट और हमारे कैश्यूज़ था उसे अच्छी तरह बारीकी से पीस लेंगे यहाँ पर। उसके बाद हमारे ऑनियन, जिंजर, गार्लिक और जो हमारा कोरिएंडर था उसे डालकर दरदरा पीस लेंगे, मोटा नहीं पीसेंगे। इसे भी पीस लेने के बाद हम यहाँ पर पीस लेंगे हमारे जो टमाटर थे उसको भी पीस कर रेडी कर लेंगे। मैंने यहाँ पे 750 ग्राम्स ऑफ चिकन ले लिया था, विथ एंड विथ बोन दोनों कंबाइंड चिकन पीसेस थे। देखिए हमारे जो तमाम इंग्रेडिएंट्स हमें लगेंगे chicken korma के लिए मैंने यहाँ पर पीस कर रेडी कर लिया है। और एक पैन ले लेंगे हम, एक कुकर ले लिया है मैंने प्रेशर कुकर, और उसमें डाल देंगे करीबन six tablespoons of oil, depending upon like आपका चिकन लाइक मटन ले रहे हैं चिकन ले रहे हैं, उसमें जो फ़ैट कंटेंट जितना प्रेजेंट रहता है बेस्ड ऑन that आप लेकर इसमें ऑयल ऐड कर लीजिएगा। इसमें ऑयल जब गर्म हो जाएगा, मैंने कुछ ड्राई मसाले डालकर भून लिया था अच्छी तरह, एक लौंग और कुछ इलायची, और ये डाल लेने के बाद हम इसमें डाल देंगे प्याज। ये प्याज को अच्छी तरह ब्राउन कैरामलाइज कर लेंगे। इसके बाद पहले हम डालेंगे जो हमारा ऑनियन का पेस्ट था, लाइक ऑनियन हमारा जिंजर गार्लिक का जो पेस्ट था उसे अच्छी तरह भून लेंगे टू टू थ्री मिनट्स के लिए। इसके बाद हम डाल देंगे हमारा कैश्यूज़ और कोकोनट का पेस्ट। इसको भी हम लगातार चलाते रहेंगे क्योंकि जो कैश्यूज़ की कंसिस्टेंसी होती है वो पैन में लगने के चांसेस होते हैं। तो प्लीज़ ये ध्यान रखिएगा कि आप लगातार इसे चलाते रहिए या फिर फ्लेम को आप लो मीडियम ही में ही आप इसे बना सकते हो। अब इसमें हम करेंगे मसाले। इसमें जाएगा one and half teaspoon of red chilli powder and one teaspoon of turmeric powder and one and half teaspoon of coriander powder जाएगा इसमें। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप depending upon your taste taste buds आप इसमें रेड चिली पाउडर ऐड कर सकते हो। मैंने यहाँ पर one teaspoon of red chilli powder ले लिया था।
कोशिश कीजिएगा कि थोड़ा लाइक आप तीखा नहीं खाते हैं तो आप बच्चों के लिए भी इसे दे सकते हो, क्योंकि हमने जो ऑनियन की कंसिस्टेंसी ली है और जो कैश्यूज़ और कोकोनट का पेस्ट लिया है, उसमें जो नेचुरल स्वीटनेस होती है वो भी हमें कट डाउन करना होगा यहाँ पे चिली पाउडर डालकर। तो देखकर आप इसमें चिली पाउडर मिला सकते हैं। और जो टमाटर मैंने पीस कर रखा था उसको भी हम मैं यहाँ पर मिला दूँगी। और जो टमाटर हमारे मैंने ऐड किया था उसे अच्छी तरह कुक होने के लिए मैं यहाँ पे ऐड करने वाली हूँ सॉल्ट। सॉल्ट ऐड कर लेने के बाद हम इसे करीबन टू टू थ्री मिनट्स तक अच्छी तरह भूनेंगे हमारा मसाला। और इसमें लास्ट में टू टू थ्री मिनट्स अच्छी तरह भूनने के बाद मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ कोकोनट और हमारा जो कोकोनट का मिक्सचर था वो। देखिए इसे मैंने five to ten minutes low flame पर अच्छी तरह भून लिया है। मेन uh, जो आ, कोई भी आप ग्रेवी बनाते हो उसका मेन ट्रिक यही होता है कि आपको मसाले को अच्छी तरह भूनना होगा ताकि जो तमाम ऑयल है वो ऊज़ आउट होने लगे जब तक आपको मसालों को अच्छी तरह भून लेना है। और मैंने चिकन को अच्छी तरह यहाँ पे वॉश कर लिया था। मैंने 750 ग्राम्स ऑफ़ चिकन लिया था और इसे अच्छी तरह डालकर चिकन डाल लेने के बाद भी हम इसे करीबन फाइव मिनट्स के लिए अच्छी तरह भून लेंगे। फ्लेम हमको मीडियम लो ही रखनी है। देखिए मैंने लिड मुझ कर इसे अच्छी तरह पकने के लिए छोड़ दिया था और यहाँ पर इसे मैंने फाइव मिनट्स लगातार यूँ ही भून रही हूँ। और आपको यही कोशिश करनी है कि आपका मसाला जो है वो चिकन में अच्छी तरह आ, मिल जाए। आपको जब आप एक बाइट लोगे चिकन का तो आपको फील हो कि उसमें भी मसाले हैं। आ, कुछ लाइक प्लेन चिकन ना लगे। मैं यहाँ पे टेस्ट चेक कर लूँगी। थोड़ा मुझे नमक कम लग रहा था तो मैं यहाँ पे सॉल्ट ऐड कर लूँगी। सॉल्ट डालकर मिला लेने के बाद इसे अच्छी तरह एक मिक्स दे देंगे और लिड मुझ लाइक क्लोज़ करके इसे वन सीटी लगा देंगे। अगर आपका प्रेशर कुकर जल्दी सीटी आ जाती है उसमें तो आप दो सीटियाँ लगा, दो सीटी लगा लें और उसके बाद प्रेशर नेचुरली रिलीज़ होने ना दें, निकाल दें उसका प्रेशर। मैंने यहाँ पर बस दो सीटीज़ नहीं, एक सीटी ही लगाई थी। एक सीटी लगा लेने के बाद देखिए हमारा जो chicken korma है, ये बहुत अच्छी तरह बनकर रेडी है। अगर आप इसे लाइक नान के साथ या रुमाली रोटी या रोटी के साथ सर्व कर रहे हैं तो आपकी जो ग्रेवी है उसे थिक रख सकते हो। मैंने यहाँ पर राइस के साथ सर्व किया था। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसकी कंसिस्टेंसी कुछ राइस के साथ खाने की ही रखी है। डिपेंडिंग अपॉन your like आप इसके साथ क्या दे रहे हो depending upon that you can change.
the consistency of your chicken korma. आप रेगुलरली chicken korma बनाते हैं तो कुछ चेंजेस के साथ आप जब बनाएँगे तो उसका टेस्ट और भी एनहांस होता है और बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। देखिए मैंने यहाँ पर मेरा चिकन जो था वो डिश आउट कर लिया है। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है, शेयर कीजिए।